Hello student, this is me Jai Singh this side and welcome to all of you on cracknow. पाँच बजे पाँच मिनट की क्लास में आज हम बात करेंगे एक ऐसे एक्ट की, एक ऐसे नियम, ऐसे कानून की जिस पर संशय उठ रहे हैं। समाज का एक अति जटिल मुद्दा भ्रूण लिंग परीक्षण। हमारा समाज का कुछ हिस्सा ऐसा दकियानूसी है कि वह बच्चियों को गर्भ में ही मार देने की बात सोचता है। कई सारे सामाजिक बंधन, सामाजिक दबाव या फिर हम कहें एजुकेशन की कमी, अवेयरनेस की कमी, जिसकी वजह से वह लड़के और लड़कियों में डिफ्रेंशिएट करते हैं। लड़के को एक तवज्जो दी जाती है कि वह परिवार, कुल, वंश का नाम रोशन करेगा। लड़कियाँ एक बोझ के रूप में समझी जाती हैं और उन्हें जीवन देखने से पहले, दुनिया में आने से पहले ही गर्भ में ही मार दिया जाता है। उसका परीक्षण किया जाता है और जैसे ही लिंग पता चलता है तो उन्हें मार दिया जाता है। यह एक अति शोचनीय विषय है और हमारे इस बढ़ते ग्रोथ डेवलपमेंट नेशन के लिए एक चिंता का विषय है। हालांकि बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं सरकार द्वारा अपने स्तर पर लोगों में अवेयरनेस लाने के लिए, महिलाओं में सशक्तिकरण के लिए और एक प-, समाज के आदर्श समाज की संकल्पना के लिए। तो देखेंगे हम उस कानून की बात जो कानून इसके संदर्भ में है। तो चलिए शुरू करते हैं। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर आर वी अशोकन के भ्रूण के लिंग की जांच को वैध बनाने के बयान से एक नई बहस शुरू कर दी है। रविवार को गोवा में एक कार्यक्रम के दौरान आर वी अशोकन ने कहा था, तीस साल बीत चुके हैं लेकिन कानून से क्या हुआ? क्या इससे लिंगानुपात पलट पाए? कुछ जगहों पर इस कानून का प्रभाव हुआ होगा। डॉक्टर अशोकन की इस राय को लेकर विशेषज्ञों के मत बटे हुए हैं। डॉक्टर अशोकन ने इस बात पर जोर दिया कि मौजूदा कानून को रद्द कर ऐसा कानून लाया जाना चाहिए जिससे भ्रूण के लिंग के बारे में पता चल सके और लड़की होने पर यह सुनिश्चित किया जाए कि वह इस दुनिया में आए। उन्होंने कहा कि गर्भपात कराने के लिए कोई कई लोग जिम्मेदार होते हैं, लेकिन pcpndt जो कि pre conception and pre natal diagnostic technique act में डॉक्टर को ही जिम्मेदार माना जाता है। बिल्कुल, अगर एक बात हम देखें तो जस्टिफिकेशन नहीं, जस्ट कि एक सिर्फ डॉक्टर का इसमें कंसर्न नहीं होता, इसमें पेरेंट्स की भी भूमिका होती है। और पेरेंट्स की भूमिका हम कह सकते हैं कि उनके मन में कहीं ना कहीं यह द्वंद्व होता है कि लड़के बेटर होते हैं, लड़कियां कमतर होती हैं, इसलिए वह उस सुविधा को पता करने के लिए कि भ्रूण का लिंग क्या है उसे पता करने के लिए डॉक्टर के पास जाते हैं। तो डॉक्टर इसमें अकेले दोषी नहीं है, कई पक्ष जिम्मेदार होते हैं इसमें। pcpndt act के तहत गर्भधारण के दौरान भ्रूण के लिंग का पता लगाने की तकनीक को गैर कानूनी बनाया गया था। ये कानून 30 साल पहले 1994, उन्नीस सौ चौरानवे में लाया गया था। ये सवाल उठते हुए कहते हैं कि इस कानून को लागू हुए दशकों बीत चुके हैं, लेकिन लिंगानुपात बराबर नहीं हो पाया है।
आरवी अशोकन के अनुसार कुछ इलाकों में कानून की बजाय सामाजिक जागरूकता के कारण सुधार आया है, लेकिन pcpndt कानून डॉक्टरों के लिए नुकसान दे रहा है। वह कहते हैं कि आप गायकोनोलॉजिस्ट या रेडियोलॉजिस्ट से बात करके देखिए, बताएंगे कैसे उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा है। हो सकता है दो या पाँच फीसदी डॉक्टर ये कर रहे हों, लेकिन इसके लिए पूरे मेडिकल जगत को इस वजह से प्रताड़ना झेलनी पड़ रही है। हालांकि उनके इस बयान पर जानकारों का कहना है कि आईएमए के अध्यक्ष होने के नाते उन्हें मेडिकल के आदर्श सिद्धांतों को बढ़ावा देना चाहिए, न कि इसे वैध बनाने की बात करनी चाहिए। साल उन्नीस सौ चौरानवे पे pcpndt अधिनियम लागू किया गया था और साल 2003 में इसमें संशोधन करके और प्रभावी तरीके से इसे लागू बनाया गया। इसे कानून करने का उद्देश्य, इसे इस कानून का उद्देश्य भ्रूण की लिंग जांच को रोकना था ताकि कन्या भ्रूण हत्या पर लगाम लगाई जा सके। वहीं इस कानून का उल्लंघन करने वालों के लिए दंड का प्रावधान भी किया गया है। वर्षा देशपांडे महाराष्ट्र में लड़कियों के बेहतर भविष्य के लिए स्वयंसेवी संस्था लेक लड़की अभियान चला रही हैं। साथ ही वे pcpndt act की दो समितियों में भी शामिल हैं। वर्षा देशपांडे कहती हैं कि आईएमए के अध्यक्ष हवा में बातें कर रहे हैं, उन्हें इस पद की गरिमा को देखना चाहिए। उन्होंने कहा, अगर उन्हें लगता है कि किसी डॉक्टर को गलत फंसाया जा रहा है तो वो शिकायत कर सकते हैं। हालांकि ये सच्चाई है कि डॉक्टर भ्रूण जांच करते हैं। वर्षा देशपांडे के अनुसार आईएमए के अध्यक्ष को ऐसे भ्रष्ट डॉक्टर डॉक्टरों अधिकारियों के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए जो कानून होने के बावजूद ऐसा काम कर रहे हैं और जो डॉक्टर इसमें लिप्त हैं उन्हें बचा रहे हैं। उन्होंने कहा कि आईएमए के अध्यक्ष केवल डॉक्टरों के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन इसे महिलाओं के नजरिए से भी देखना चाहिए। प्रोफेसर एस के सिंह इस संस्था के survey research and data analytics के प्रमुख भी रहे हैं। कानून को लेकर क्या संशय है, अब हम देखेंगे कानून जो है वह किस पक्ष को जो है संशय भरी दृष्टि से देखता है, क्या इसके संशय है। एस के सिंह कहते हैं कि अभी भी समाज के कई हिस्सों में बहुओं पर बेटा पैदा करने का दबाव होता है। अगर पहली लड़की हो जाती है तो जब तक महिला की जान पर न बनाए भ्रूण की जांच कराई जाती है और गर्भपात कराए जाते हैं। साल उन्नीस सौ इक्यानवे की गई की गई जनगणना के मुताबिक लिंगानुपात में थोड़ी बेहतरी देखी गई, जहां उन्नीस सौ इक्यावन इक्यानवे में एक हज़ार लड़कों पर नौ सौ छब्बीस लड़कियां थीं, वहीं साल दो हज़ार ग्यारह में ये बढ़कर एक हज़ार लड़कों के मुकाबले नौ सौ तिरालीस लड़कियां हो गई। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फोर में जहां प्रति एक हज़ार पुरुषों की तुलना में नौ सौ उन्नीस महिलाएं थीं, तो सर्वे फाइव में उनकी संख्या नौ सौ उनतीस थी। जीरो से पाँच साल तक के उम्र के बच्चों का लिंगानुपात इसमें निकाला गया था। हालांकि डॉक्टर आर वी अशोकन बताते हैं कि ये बढ़ोतरी बहुत कम है और pcpndt कानून कन्या भ्रूण हत्या को रोकने में प्रभावशाली नहीं रहा है। वह कहते हैं कि आईएमए की सेंट्रल वर्किंग कमेटी ने दो हफ्ते पहले ये अंतिम फैसला किया है कि मेडिकल जगत इस बात पर सहमति जताता है कि लड़कियों को बचाया जाना चाहिए, लेकिन pcpndt का मौजूदा स्वरूप मेडिकल क्षेत्र में काम करने वालों के लिए अन्यायपूर्ण है। लेकिन यहाँ ये सवाल उठता है कि अगर भ्रूण के लिंग का पता चल जाए और उसके बाद अगर दंपत्ति गर्भपात करा लेते हैं तो कन्या भ्रूण हत्या पर कैसे लगाम लग पाएगी, क्योंकि ऐसे कई क्लिनिकल अवैध रूप से चलाए जा रहे हैं जैसे जो गर्भपात करा रहे हैं।
लिंग अनुपात को लेकर चिंता। डॉक्टर आर वी अशोकन का कहना है कि जब अल्ट्रासाउंड होता है तो आप उसकी रिपोर्ट को डाटाबेस में अपलोड करें और बताएं कि भ्रूण में पल रहे एक बच्ची है। वहीं एक फॉर्म एफ भी भरा जाता है जो डेटा सरकार के पास जाता है। समय समय पर गर्भवती महिलाओं और भ्रूण के स्वास्थ्य को लेकर जांच होती है और गर्भधारण के बीच में अगर पता चलता है कि सब कुछ ठीक होने के बावजूद गर्भपात हुआ है तो पता चल जाएगा कि ये क्यों हुआ है। वे तर्क देते हुए पूछते हैं कि ये बताइए कि फिलहाल जब बच्चे का लिंग नहीं बताया जाता है तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि लड़की थी इसलिए गर्भपात करा दिया गया। डॉक्टर आर वी अशोकन आगे कहते हैं कि जब भ्रूण में पल रहे बच्चे का डेटा राज्य सरकार के पास चला जाता है तो ऐसे में उनकी जिम्मेदारी बच्ची की सुरक्षा को लेकर बढ़ जाती है। कन्या भ्रूण हत्या को कम करने का एक प्रो यह प्रोएक्टिव तरीका है। कन्या भ्रूण हत्या अपराध है, लेकिन भ्रूण का पता लगाना अपराध नहीं है, यह आर वी अशोकन कहते हैं। वहीं प्रोफेसर एस के सिंह कहते हैं pcpndt कानून की वजह से पिछले डेढ़ दशक में लिंगानुपात में जो सुधार आया है, अध्यक्ष के प्रस्ताव से ये खतरा है कि वो रिवर्स हो जाएगा। ये आपराधिक सोच है और डॉक्टर अशोकन केवल डॉक्टरों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। आज अगर किसी महिला की दो बेटियां हैं, उनमें से 63 परसेंट तीसरा बच्चा नहीं चाहती। दक्षिण में ये 80 फीसदी है, वहीं उत्तर में 60 फीसदी तक है। हम जनसांख्यिकी विशेषज्ञ इस बात से खुश हैं कि कानून मदद कर रहा है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से कितना फर्क पड़ा? तो प्रोफेसर एस के सिंह कहते हैं कि आर्थिक लाभ के लिए भ्रूण के लिए लिंग परीक्षण की जांच डॉक्टर करें और जब भ्रूण की जान बचाने की बात आए तो सरकार करे, इस बात का कोई तर्क नहीं है। महिलाओं को सशक्त करने वाली संसदीय समिति ने लोकसभा में अपनी रिपोर्ट पेश करते हुए बताया था कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम के तहत 80 फीसदी फंड का इस्तेमाल हो चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम की शुरुआत साल 2015 में की थी। इस स्कीम का मकसद बाल लिंगानुपात को सुधारना, जेंडर के आधार पर होने वाले भेदभाव और महिलाओं को सशक्त करना था। इसकी शुरुआत में 100 करोड़ रुपए की फंडिंग की गई थी और समय समय पर इसके आर्थिक आवंटन बढ़ता गया। भारतीय समाज में लड़के और लड़कियों को समान अधिकार देने की सोच में तब्दीली आई है, लेकिन इसकी जड़ें इतनी गहरी है कि सोच में पूरी तरह से बदलाव आने में समय लगेगा। वर्षा देशपांडे का कहना है कि pcpndt कानून की वजह से हरियाणा, महाराष्ट्र, कर्नाटक जैसे राज्यों में लिंगानुपात सुधरा है। डॉक्टर आर वी अशोकन कहते हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एक सुंदर नारा है। अगर लड़कियों को सशक्त बनाया जाएगा तो समाज में बदलाव दिखने लगेंगे। ये एक बड़ा काम है, लेकिन इसके लिए डॉक्टरों को जिम्मेदार क्यों बताया जाए। वे कहते हैं कि वे अपना प्रस्ताव स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के पास लेकर जाएंगे और बताएंगे कि अगर सरकार कानून नहीं बदलना चाहती तो डॉक्टरों को प्रताड़ित करने वाले बिंदुओं को हटा दे। तो यह डॉक्टर आर वी अशोकन का एक स्टेटमेंट था जिससे यह पूरी चर्चा फिर से केंद्र में आ गई है और सभी जो इसके स्पेशलिस्ट हैं, इसके जानकार हैं, जो इस मुद्दे पे काम कर रहे हैं, उनके भी विचार इसके पक्ष विपक्ष में आ रहे हैं। तो आप क्या सोचते हैं, आप भी दीजिए कमेंट में अपनी राय। क्या यह कानून जो है वह एक डार्क पक्ष प्रस्तुत करता है? क्या सिर्फ डॉक्टर जिम्मेदार होते हैं इस प्रक्रिया को पूरा करने के लिए? दीजिए कमेंट में अपनी राय। चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इस तरह की जानकारी हम आपके लिए लाते रहते हैं। Have a great day. जय हिंद।